आने वाले इस नए साल में 2023 में अगर आप Google trusted photography business को शुरू करना चाहते हैं तो इसके कैसे शुरू कर सकते हो आप, किस बिजनेसेस को टारगेट करना चाहिए, कौन से बिजनेसेस आपको पहले क्वार्टर में मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में सबसे ज़्यादा आपको बिजनेस दे सकते हैं और कैसे आप इससे हर एक महीने वन लाख का मार्क अचीव कर सकते हो, ये सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो अगर आप शुरू करना चाहते हो Google Trusted Photography तो आपको ज़रूर कंप्लीट देखना चाहिए। Hi, my name is Abhijeet Janorkar, I am the founder at Google Trusted Photography Community India और आज के इस वीडियो में ये सब कुछ चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। सो, शुरू करते हैं। Google trusted photography new year में ही आपको क्यों स्टार्ट करना चाहिए। I hope आपको मेरा स्क्रीन अभी विजिबल होगा। सो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री बहुत ही जल्दी ऑलमोस्ट स्टार्ट हो जाएगा और अगर आप इस वीडियो को बाद में देख रहे हो तो ऑलमोस्ट स्टार्ट भी हो चुका होगा। सो वाई न्यू ईयर, नए साल में आपको क्यों स्टार्ट करना चाहिए? पहली चीज़, फर्स्ट पॉइंट है कि हर कोई बिजनेस ओनर ये चाहता है कि अपना बिजनेस दिन दोगुना रात चौगुना हो, राइट। हर कोई चाहता है कि उसके पास में बहुत सारे लीड्स आए, कस्टमर्स का फुटफॉल बढ़े, ऑनलाइन व्यूज़ बढ़े, कई सारी चीज़ें। हर कोई चाहता है कि अपना बिजनेस वो बढ़ाए और हर कोई चाहता है कि अपने बिजनेस के लिए कुछ नया करना चाहिए नए साल में। तो ये जो Google Trusted Photography है ये कई अलग अलग तरीके से तरीके से जो है वो किसी भी बिजनेस को हेल्प करती है ऑनलाइन ग्रो करने में। वो क्या है, कैसे हेल्प करती है, ये मैं आपको इस, आ, कुछ आगे में पॉइंट्स दिखाने वाला हूँ, तो इसको ध्यान से देखिएगा। So the point number one is Google trusted photography अगर आप किसी भी बिजनेस के लिए करते हो तो उस बिजनेस जो है वो ऑनलाइन ग्रो होता है। मतलब मान लीजिए आपने किसी रेस्टोरेंट के लिए ऑफर किया है या होटल के लिए किया है या स्कूल के लिए किया है, तो उनका बिजनेस इससे ऑनलाइन ग्रो होता है फर्स्ट। सो जो कुछ भी अमाउंट वो आपको पे करते हैं वो आने वाले कुछ महीनों में, कुछ साल में वो जो है वो रिकवर हो जाने वाला है। So this is the first thing जो कि सबसे बेस्ट है। नेक्स्ट, जैसे कि हमने कहा थोड़ी देर पहले कि अगर आप चीज़ें ऑनलाइन दिखना शुरू हो जाती है, विजिबिलिटी ज़्यादा बढ़ती है, तो उनको कस्टमर्स मिलते हैं। उसी के साथ साथ उनकी जो ऑनलाइन विजिबिलिटी है वो बूस्ट होती है गूगल पर। और अगर आप किसी स्पेसिफिक बिजनेस के लिए काम कर रहे हो, जैसे कि स्कूल है, कॉलेज है, रियल एस्टेट है, तो उनके लिए इसके थ्रू आप Lead Generation भी कर सकते हो। हालांकि Lead Generation जो है वो बहुत सारे जगह पे यूज़ होता है, लेकिन स्पेसिफिकली मैं दो तीन कैटेगरीज आपको भी बता रहा हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंटली, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये इंडिया में अभी अभी लॉन्च हुआ है। सेकेंडली, ये बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है और आज बहुत ही कम लोग इसके ऊपर काम करते हैं। सो, अगर आप इसको इनिशियल लेवल पे स्टार्ट करते हैं या फिर कोई भी बिजनेस इसको इंप्लीमेंट करते हैं तो इनको एडवांटेज बहुत ज़्यादा मिलते हैं। वो आउट ऑफ the crowd जाके कुछ अपने बिजनेस के लिए नया करते हैं। दस साल पहले की अगर बात करें तो हमने कभी सोचा नहीं था कि हम कभी पानी पूरी खाने जाएंगे, ऑटो से जाएंगे तो किसी को यूपीआई के थ्रू क्यूआर कोड स्कैन करके पैसे भेजेंगे, लेकिन वो सब चीज़ें आज हम कर रहे हैं। सो, ये जो चीज़ है, this is the future of photography, right. And last thing but not the least, आप जो है आपका बिजनेस जो है वो क्राउड से जो है स्टैंड आउट होगा, राइट।
सो न्यू ईयर स्टार्ट होने के पहले ही आप जो है इसे स्टार्ट कर सकते हैं। बेसिकली मैं दिसंबर महीने से ही आपको रिकमेंड करता हूँ। क्यों? देखिए ध्यान से देखिएगा, because twenty fifth को ऑलमोस्ट जो है आपका Christmas होता है, बट Christmas के पहले आप जो है इसको स्टार्ट कर सकते हैं, let's say five ten fifteen days before. कैसे? देखिए Christmas के दौरान हर रेस्टोरेंट, होटल, ऐसे कई सारे कैटेगरीज में इसकी जो डिमांड है वो ऑलरेडी बढ़ जाती है। तो वहीं से अगर आप इसको स्टार्ट कर सकते हो तो न्यू ईयर के आने के पहले ही आप जो है इसको स्टार्ट कर सकते हो। न्यू ईयर आने का आपको वेट नहीं करना है। नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि 2023 में अगर आप नए साल में इसको स्टार्ट करना चाहते हो तो First Quarter में कौन से ऐसे बिजनेसेस हैं जिनको अगर आप टारगेट करते हैं तो आपको अच्छा बिजनेस मिल सकता है। उन बिजनेसेस के बारे में यहाँ पे जो है अभी हम देखते हैं। सो देखिए, फर्स्ट मेरा टॉप लिस्ट में जो सबसे टॉप पे आता है वो है स्कूल्स, कॉलेजेस। ये मेरे सबसे फेवरेट है because न्यू सेशन शुरू होता है, नया एकेडमिक शुरू हो जाता है, तो वहाँ पे स्कूल्स और कॉलेजेस को एंड इंस्टीट्यूट्स को भी अपने एडमिशन्स बढ़ाने के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जैसे मान लीजिए कोई स्कूल है, कॉलेज है या इंस्टीट्यूट है, और आप सभी को पता है स्कूल्स, कॉलेज और इंस्टीट्यूट्स अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत अच्छा एक हेवी अमाउंट स्पेंड करते हैं और वो चाहते हैं कि पेरेंट्स और स्टूडेंट्स को ये चीज़ें ऑनलाइन दिखे। एंड पेरेंट्स भी ये चाहते हैं कि मेरा अगर बच्चे को मैं कहीं पे स्कूल पे डाल रहा हूँ, कॉलेज में एडमिशन दे, दे रहा हूँ, तो अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर एक उनके पास में रहे। तो हर एक स्कूल और कॉलेज के पास प्रैक्टिकली जाना पॉसिबल नहीं है, तो Google Trusted Photography या वहाँ पे जो है आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करती है और उसी के थ्रू एडमिशन्स भी जो है वो बढ़ती है। सो स्कूल्स, कॉलेज, इंस्टीट्यूट्स ये आपके टॉप प्रायोरिटी लिस्ट में होना चाहिए। अब स्कूल्स जो है वो कोई भी स्कूल रहेगा, एक प्राइमरी स्कूल से सेकेंडरी स्कूल तक कोई भी स्कूल आप कंसिडर कर सकते हैं। Colleges again arts, commerce, science, pharmaceutical, medical, engineering, हर एक कॉलेज को आज ये चीज़ चाहिए। एवरी कॉलेज, इंस्टीट्यूट्स की अगर बात की जाए तो यूनिवर्सिटीज़, प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स, हर एक इंस्टीट्यूट को भी आज ये चीज़ जो है वो चाहिए होता है। तो इन ये जो सेगमेंट्स है इनको अगर आप टारगेट करते हो तो बहुत अच्छा यहाँ पे आपको रिजल्ट मिलेगा। और एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको ऐड करना चाहूँगा कि देखिए इंडिया is a बहुत ही बड़ा हमारा एक कंट्री है एंड हर स्टेट्स में कभी ना कभी कोई ना कोई फेस्टिवल, कोई ना कोई चीज़ें जो है वो शुरू ही रहती है। तो जैसे कि मान लीजिए अभी जब वेडिंग का सीज़न होता है तो आप वेडिंग में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। अभी First Quarter में स्कूल्स, कॉलेज और इंस्टीट्यूट्स के मेरे मैं रिकमेंड करता हूँ। दिवाली के टाइम पे कुछ अलग बिजनेस होते हैं, उनके लिए हम डिफरेंट फेस्टिवल सीज़न में डिफरेंट लोगों को टारगेट करते हैं। हालांकि चाहिए तो तीन सौ पैंसठ दिन सभी बिजनेसेस को होता है, लेकिन जो पीक टाइम होता है वहाँ पे अगर आप राइट टाइम पे पहुँच जाओ तो बिजनेस जो है वो आपको बहुत अच्छा मिल सकता है, राइट। तो अगर आपको भी Google Trusted Photography से हर एक महीने वन लाख रुपीज़ या उससे भी ज़्यादा की अर्निंग कैसे करना है, ये अगर आपको समझना है तो मेरे फ्री वर्कशॉप को आप रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप मेरे वर्कशॉप के लिए रजिस्टर, रजिस्टर कर सकते हैं। इस वर्कशॉप में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप प्रैक्टिकली हर एक महीने वन लाख रुपीज़ या उससे ज़्यादा की अर्निंग कर सकते हो Google Trusted Photography के थ्रू, जो कि मेरा पिछले पाँच छः साल का एक्सपीरियंस है, वो सब कुछ मैं आपको साथ में शेयर करने वाला हूँ। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो, स्टार्ट करना चाहते हो तो जाके रजिस्टर कर सकते हैं। और वर्कशॉप जो है एब्सोल्युटली फिलहाल फ्री ऑफ कॉस्ट है। नेक्स्ट, अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक दीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को हमारे, और भी ऐसे वीडियोस जो है मैं लेके आने वाला हूँ Google Trusted Photography के रिलेटेड, डिजिटल मार्केटिंग के रिलेटेड और इस कंसेप्ट के रिलेटेड। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो don't forget to press the like button and subscribe to the channel. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट uh, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.